गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। वेलकम करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करने जा रहे हैं जो computer science and engineering branch है या फिर एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के नाम पर जो ब्रांच है, उसमें कुछ सुझावात्मक जो प्रोजेक्ट सूची है उसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे। जैसा कि आप जानते हैं, डिप्लोमा के अंतिम सेमेस्टर में जो भी पॉलिटेक्निक का डिप्लोमा है, सभी ब्रांचेस में अंतिम सेमेस्टर में प्रोजेक्ट वर्क के नाम पर बहुत ही महत्वपूर्ण सब्जेक्ट होता है, जो कि सबके लिए अनिवार्य होता है और लगभग सौ मार्क्स का होता है। और सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है कि ये जो प्रोजेक्ट होता है, ये पूरा जो तीन साल की स्टूडेंट्स पढ़ाई करते हैं, उनका जो पढ़ा हुआ, उनका जो नॉलेज है, वो उसमें परिलक्षित होता है। तो ये बड़ा ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जिस पर प्रोजेक्ट हमारा प्रयास ये होना चाहिए कि प्रोजेक्ट बहुत अच्छा बने। तो आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे ही सजेस्टिव प्रोजेक्ट लिस्ट की जो कि कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग और जो आईटी के स्टूडेंट्स हैं वो उसको बना सकते हैं। दोनों के लिए कंप्यूटर साइंस और आईटी के जो स्टूडेंट्स हैं दोनों के लिए प्रोजेक्ट बिल्कुल सेम है। आप कहना चाहिए कि जो एरिया है प्रोजेक्ट करने का वो लगभग समान है। तो आइए हम लोग एक नज़र देख लेते हैं कि कौन-कौन से एरिया हैं जिन पर सीएस और आईटी के स्टूडेंट्स प्रोजेक्ट अपना बना सकते हैं। जो सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात है, प्रोजेक्ट स्टार्ट करने से पहले आपके माइंड में ये होना चाहिए कि आप जो प्रोजेक्ट बना रहे हैं या फिर आपने किसी समस्या को प्रोजेक्ट के रूप में सॉल्व करने का या समाधानित करने का जो निर्णय लिया है, तो ये हमेशा मान के चलिए कि आपको अपने प्रोजेक्ट के द्वारा ऐसा सॉल्यूशन देना है, समाधान देना है कि जिससे किसी की समस्याओं का निराकरण हो सके। तो ये हमेशा मान के चलिए कि कोई आपके प्रोजेक्ट या समस्या के जो समाधानित होने का इंतज़ार कर रहा है, और इस तरह से प्रोजेक्ट बनाइए, इस तरह से कंक्लूजन दीजिए, निष्कर्ष निकालिए कि कोई किसी व्यक्ति की या किसी संस्था या किसी ऑर्गेनाइजेशन की समस्याओं का समाधान हो सके। ये बात ज़रूर याद रखिए और उसी हिसाब से आप क्वालिटी युक्त प्रोजेक्ट बनाइए। तो कुछ एरिया की हम बात कर लेते हैं, कुछ सुझावात्मक प्रोजेक्ट गतिविधियां हैं जिनके बारे में मैं आपसे चर्चा करूंगा और ये एन एस क्यू एफ सिलेबस के अकॉर्डिंग आपके पूरी तरह से प्रिस्क्राइब्ड है। तो इसमें देख लेते हैं, एक तो जो मेन मेन जो एरियाज़ हैं उनके जो हो सकता है, पहला आपका जो है प्रोग्रामिंग कस्टमर बेस्ड एप्लीकेशंस। आप प्रोग्रामिंग कर सकते हैं जो कस्टमर बेस्ड जो एप्लीकेशंस होती हैं उनके आधार पर, यदि कस्टमर की कोई रिक्वायरमेंट है तो उसके आधार पर आप प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। दूसरा, यदि आपको वेब पेज डिजाइनिंग का शौक़ है, आप या इसमें इंटरेस्ट रखते हैं, तो आप वेब, वेब पेज डिज़ाइनिंग का, लेकिन ये ओनली डायनेमिक इसमें देखिए लिखा हुआ है, ये आपको अपने प्रोजेक्ट के रूप में लेना है यदि आपको इस फील्ड में इंटरेस्ट है वेब डिज़ाइनिंग के रूप में।
अब बात कर लेते हैं डेटाबेस एप्लीकेशंस की। ये अगर आपका एरिया ऑफ इंटरेस्ट है तो डेटाबेस एप्लीकेशन से बना आप इस पर जा सकते हैं। और अगला है सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, तो सॉफ्टवेयर आप डेवलप कर सकते हैं यदि आपको सॉफ्टवेयर डेवलप करने में या उसको विकसित करने में रुचि है तो। अब ये जो ये, जो भी हमने बहुत स्मॉल जो एरिया ऑफ रखे हैं, क्षेत्र हैं जो आपके प्रोजेक्ट करने के लिए, तो वो काफ़ी आपने देखा कि चार पांच टॉपिक्स थे। अब मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप ये जो अपना सी एस और I T के स्टूडेंट्स है कैसे अच्छा अपना प्रोजेक्ट बना सकते हैं। तो उसके पहले मैं बात कर लेता हूँ, इसमें एक और नोट लिखा है कि जो स्टूडेंट्स की प्रोजेक्ट रिपोर्ट है वो पचास पेज से कम नहीं होना चाहिए, इसमें कोडिंग को हटाकर, ये बात ध्यान रखिए। देखिए इसमें लिखा है तो should not be less than fifty pages excluding coding. Coding को आपको अलग रखना है, इसके अलावा आपके कम से कम पचास पेज होना चाहिए। और दूसरा लिखा है the report must follow the steps of software engineering concept. जो आप रिपोर्ट बनेगी प्रोजेक्ट की वो आपका सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कॉन्सेप्ट जो होता है उसको फॉलो करना चाहिए या उसके अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो एक फाइल मैं आपको शेयर कर दूंगा नेक्स्ट वीडियो में, पूरा बता दूंगा कि किस तरह से सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग कॉन्सेप्ट पर बेस्ड आपकी जो प्रोजेक्ट रिपोर्ट है वो बनती है। अब हम बात कर लेते हैं, जैसे ये जो आपने सारी चीज़ें पढ़ी, अगर आप वेब डिजाइनिंग पे जाना चाहते हैं तो वेब पेज डिजाइन आप कर लीजिए डायनेमिक के लिए, डेटाबेस एप्लीकेशंस का कर लीजिए। यदि आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट पे इंटरेस्ट रखते हैं, यदि कोई भी स्टूडेंट रखता है, तो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में आप ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर technology जो इस समय चल रही है, आज के समय की मांग है, जिस पर सबसे ज़्यादा काम हो रहा है और जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया भी उसको प्रमोट कर रही है, आपको उस पर जाना है। तो इसके लिए मैं आपको अभी एक ए, ए, वेबसाइट खोल करके दिखा देता हूं, जो कि आईआईटी बॉम्बे की free and open source software की वेबसाइट है। तो उस वेबसाइट से आप कोई भी open source open source software का जो सोर्स कोड है वो ले सकते हैं और उसमें मॉडिफिकेशन करके उसमें एक ए, नया रूप उसको दे करके आप अपनी प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। तो उससे क्या होगा, एक तो आपको सीखने को मिलेगा, आपको सोर्स कोड मिल जाएगा और उस सोर्स कोड में आप पूरा समझ करके जो सी, सी प्लस प्लस या फोरट्रान जिस भी लैंग्वेज में वो लिखा हुआ है उसको समझ करके आप उसको एडिट कर पाने में सक्षम हो पाएंगे और आगे इस आधार पर आप अपना स्वयं का भी बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगा। और इसके आधार पर यदि आप ओपन सोर्स technology पर काम कर लेते हैं तो आपको बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन में जो आपकी डिमांड है वो बढ़ जाएगी। तो आइए मैं आपको वेबसाइट दिखा देता हूँ और फिर उसके बाद भी मैं आपको कुछ वीडियोस बना करके बताऊंगा कि कैसे आप जो बुक्स हैं उनका जो सॉल्यूशन है वो आप दे सकते हैं इस तरह से कोडिंग करके, और या फिर ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर का जो सोर्स कोड है उसको कॉपी करके और उसमें संशोधन करके कैसे आप किन किन सॉफ्टवेयर्स को आप मॉडिफाई कर सकते हैं। तो इसके बारे में देखूंगा। आइए वो वेबसाइट देख लेते हैं, फॉस यानी free and open source technology वाली।
तो बच्चों ये है वो वेबसाइट जिसकी जानकारी प्रत्येक स्टूडेंट को, विशेषकर जो इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं, चाहे वो डिप्लोमा कर रहे हों चाहे बीटेक कर रहे हों, जानकारी होना ही चाहिए। तो देखिए आप यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये एड्रेस है F O double S double E dot in, ये है देखिए। तो फ्री एंड ओपन सोर्स जो technology है उस पर ये आईआईटी बॉम्बे का है। आप जैसा कि नीचे अगर आप देखेंगे इस वेबसाइट को विजिट जब करेंगे तो ये सारी चीज़ें देखिए, doctor A P J Abdul Kalam ने जो free and open source software के बारे में कहा था वो सारा चीज़ें ये देखिए यहाँ पर ये लिखा है प्रोजेक्ट्स। तो ये फॉसी यानी फ्री और या फिर open source software for education के लिए होता है। तो ये फ्लॉस टूल्स है जो एकेडमी और रिसर्च के लिए इसको प्रमोट करता है। तो ये देखिए गवर्नमेंट ऑफ जो इंडिया है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन हो या चाहे information and communication technology ICT हो, वो इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहा है इस समय। तो ये देखिए ये सारे सॉफ्टवेयर्स हैं जो कि ओपन सोर्स technology पर बेस्ड हैं और इस समय बहुत ज़्यादा मार्केट में डिमांड में है। जैसे आप बात कर लीजिए, आपने नाम भी सुना होगा, साई लैब ले लीजिए, चाहे पाइथन, चाहे ई सिम, चाहे O S DAG, D W S I M, इसके बाद ओपन फॉर्म की आप बात कर लीजिए, ये देखिए, उसके बाद open Modelica, open P L C, FLOSS Arduino, ये सारी चीज़ें जो है ये सब free and open source softwares हैं। ये देखिए सिंगल बोर्ड हीटर सिस्टम, ये क्यूगिस, ये फोकल, उसके बाद S O U L soul, ये सारे free and open source softwares हैं। तो आप इनमें जिसमें भी इंटरेस्ट आप रखते हैं, आप कोई भी एक सॉफ्टवेयर या दो सॉफ्टवेयर चूज़ करके आप उसका सोर्स कोड कॉपी करके उसमें देखिए कि आप क्या मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, उसको रन करा करके देखिए, उसका पूरी ए, उसका एग्जामिन करिए उसको। इसके अलावा इन पर आधारित बहुत सारे टेक्स्ट बुक कंपनी, यानी टेक्स्ट बुक का पूरा आपको मिल जाएगा, उसमें चैप्टर्स के सोल्यूशन दिए गए हैं, उनकी कोडिंग की गई है सोल्यूशन निकालने के लिए, तो वो आप कर सकते हैं। तो ये सारा का सारा इसमें आपको मिल जाएगा, आप एक बार इसको अच्छे से देखिए, इनमें से सॉफ्टवेयर्स आप ट्राई करिए, आपको जो भी सोल्यूशन मिलता है उसके बाद आप उसको ट्राई कर सकते हैं। अब बात आती है यदि आपको कोई चीज़ दिक्कत आ रही है, समझ में नहीं आता है, तो नेक्स्ट टाइम मैं कुछ और जो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर्स हैं वो मैं आपको नाम सजेस्ट कर दूंगा, कोई पांच ऐसे ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर्स जिनको जो जनरल हों और कोई भी आप आसानी से आप समझ सकते हैं। एज ए डिप्लोमा इंजीनियर मैं समझ रहा हूँ कि आप इतने एडवांस नहीं होते हैं, तो वो मैं पाँच सॉफ्टवेयर आपको ज़रूर प्रपोज करूँगा। तो आप उनको देखिए, उनके सोर्स कोड कॉपी करिए और देखिए क्या आप उसको रन करा सकते हैं, और उसको रन कराकर एक बहुत अच्छी प्रोजेक्ट रिपोर्ट अपनी बनाइए और एक सफल डिप्लोमा इंजीनियर कम्प्यूटर साइंस या आईटी से आप करके निकल रहे हैं तो उसमें अपना नाम करिए। आगे के लिए बहुत बेनिफिशियल होगा, जब आप जॉब के लिए कहीं जाएंगे तो उसका बड़ा अच्छा इम्पैक्ट आपके ऊपर पड़ेगा। इसके साथ साथ आप अपना स्वयं का भी बिजनेस कोडिंग का और ये सारी चीज़ों का जो आप वो आप आसानी से कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरीके के उपयोगी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। आपका दिन शुभ हो।